हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल BTEUP Study Point में। दोस्त, बहुत से स्टूडेंट का यहाँ पे कमेंट आया था, सर आप बताइए यूपी में कितने फार्मेसी के कॉलेज हैं और कितने आपके एडेड कॉलेज हैं, कितने कॉलेज हैं और उसमें सीटें कितनी कितनी हैं, कितने रैंक तक उसमें एडमिशन हो जाएगा। तो आज दोस्त हम उसी पे यहाँ पे वीडियो लेकर आए हुए हैं। इसमें दोस्त हम बताएंगे आपको कि यूपी में फार्मेसी के कितने गवर्नमेंट कॉलेज हैं, कितने एडेड कॉलेज हैं और कितने प्राइवेट कॉलेज हैं, ताकि आप एडमिशन आसानी से प्राप्त कर सकें। और इसमें दोस्त हम ये भी बताएंगे आपका कितने रैंक तक की एडमिशन इस कॉलेजों में हो जाएगी, जो मैं आज के कॉलेजों के बारे में बताने वाला हूं। तो वीडियो दोस्त आप एंड तक देखिएगा ताकि आपको एक एक पॉइंट बहुत ही अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो इसी तरह के वीडियो का इन्फॉर्मेशन और काउंसलिंग से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए अगर आप पॉलिटेक्निक में एडमिशन पाना चाहते हैं दोस्त, तो हमारे चैनल के साथ आप लगातार बने रहिएगा। इसमें हम एक डेली दोस्त हमेशा एक ट्रिक बताएंगे कि आपको किस तरह के आप काउंसलिंग कराएंगे ताकि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल सके। तो आज दोस्त हम चलते हैं यहाँ पे टोटल आपको कॉलेज बताएंगे कितने आपके फार्मेसी के गवर्नमेंट कॉलेज हैं। तो सबसे पहले दोस्त हम यहाँ पे बात करते हैं, फर्स्ट कॉलेज की बात करते हैं राजकीय पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी, ठीक है। इसमें दोस्त अगर बात करें, ये आपका एक गवर्नमेंट कॉलेज है और इसमें टोटल जो सीटें हैं आपका 50 सीट हैं। कितने दोस्त यहाँ पे 50 सीट हैं। अगर हम यहाँ पे बात करें सीट की तो टोटल आपका 50 सीट हैं। ये है आपका राजकीय पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी। सेकंड अगर दोस्त हम कॉलेज की बात करें यहाँ पे, तो अगला आपका कॉलेज है राजकीय महिला पॉलिटेक्निक इलाहाबाद, ठीक है। इसमें केवल गर्ल्स का है एडमिशन होता है, तो इसमें सभी लोग ध्यान देंगे, ये आपका only for only female candidate के लिए है राजकीय महिला पॉलिटेक्निक इलाहाबाद। इसमें भी दोस्त आपका टोटल आपका 50 सीट हैं। अभी दोस्त लास्ट में बत, मैं बताऊंगा आपकी रैंक, अगर कितना रैंक है तो आप इन कॉलेजों में एडमिशन पा सकते हैं। नेक्स्ट दोस्त अगला यहाँ पे कॉलेज की बात करते हैं तो अगला आपका लास्ट यहाँ पे कॉलेज है राजकीय पॉलिटेक्निक जौनपुर। ये तो रहा दोस्त आपका तीन कॉलेज टोटल आपके फार्मेसी, यूपी फार्मेसी के टोटल आपके तीन कॉलेज हैं यहाँ पे, ठीक है। फार्मेसी के तीन कॉलेज है गवर्नमेंट के। अगर दोस्त हम एडेड की बात करें तो एडेड की कॉलेज है आपका दो, ठीक है। कौन कौन से हैं? एक आपका जनता पॉलिटेक्निक जहांगीराबाद गाजियाबाद, ये आपका फर्स्ट कॉलेज है एडेड का। सेकंड जो कॉलेज है वो आपका है श्री रामदेवी रामदयाल त्रिपाठी गर्ल्स पॉलिटेक्निक कानपुर, ये आपका दो है, एक कानपुर में है, एक बुलंदशहर में है। ये कौन से हैं? एडेड कॉलेज हैं, ठीक है। अभी दोस्त इसके हम फीस स्ट्रक्चर के भी बारे में जानेंगे, वो दोस्त मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आप सब कमेंट करके बताइए कि आपको और भी क्या-क्या चीज़ें जानना है, ताकि दोस्त मैं आपको सभी चीज़ें अच्छी तरीके से बता सकूं। अगला यहाँ पे बात करते हैं प्राइवेट की, तो प्राइवेट में टोटल आपको सात सौ कॉलेज हैं। कितने दोस्त? सात सौ छियासी प्राइवेट कॉलेज हैं टोटल आपको मिलाकर। इसमें दोस्त हम कुछ ऐसे कॉलेजों को भी बारे में बताएंगे जो कि आपको टॉप प्राइवेट कॉलेज हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्त मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि टॉप टेन प्राइवेट कॉलेज, जो भी स्टूडेंट यहाँ पे प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो वो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्या आप प्राइवेट जो मैं टॉप टेन दस कॉलेज यहाँ पे बताने वाला हूँ, आप क्या चाहते हैं, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि दोस्त हम उसके और भी डिटेल्स निकाल सकें और आप सभी तक पहुंचा सकें। अगला दोस्त यहाँ पे नेक्स्ट आपका तीन पॉइंट तो मैंने बता दिया, कौन-कौन से, ये आपके यूपी के फार्मेसी गवर्नमेंट कॉलेज हैं। कौन-कौन से हैं? गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी है फर्स्ट पे, सेकंड पे है आपका यहाँ पे government girls polytechnic Allahabad, third है आपका गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जौनपुर। ये दोस्त आपके तीन गवर्नमेंट हैं, ठीक है, ये आपके तीन गवर्नमेंट हैं। अब हम बात करेंगे यहाँ पे एडेड की, ठीक है। एडेड कॉलेज की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं तो एडेड में आपका फर्स्ट कॉलेज ये है, इसका नाम दोस्त यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, इसका नाम है जनता पॉलिटेक्निक जहांगीराबाद गाजियाबाद, ठीक है। ये आपका जनता पॉलिटेक्निक है, बुलंदशहर का है, एडेड कॉलेज है, ठीक है, एडेड कॉलेज है ये। इसमें दोस्त आपकी फीस जो होती है, फीस स्ट्रक्चर मैं नेक्स्ट वीडियो में फीस स्ट्रक्चर के बारे में ही बताऊंगा कि गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ीस कितनी होती है, प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस कितनी होती है और एडेड कॉलेज में फ़ीस कितनी होती है, ठीक है। इसके बारे में दोस्त मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूंगा। इसके बाद दोस्त अगला नेक्स्ट कॉलेज आता है आपका श्री रामदेवी रामदयाल त्रिपाठी महिला पॉलिटेक्निक, ठीक है। ये इसके जो संस्थापक हैं श्री परशुराम त्रिपाठी हैं और ये आपका कानपुर का कॉलेज है, ठीक है, जो कि महिलाओं के लिए है। इसमें दोस्त अगर हम बात करें सीट की तो टोटल आपका इसमें भी पचास सीट हैं, ठीक है। गवर्नमेंट में आपका पचास सीट है, एडेड में भी आपका पूरे फिफ्टी सीट है यहाँ पे, ठीक है, पचास पचास सीटें हैं। अगर दोस्त हम यही प्राइवेट की बात करें, प्राइवेट मैंने क्या क्या बताया आपको, सात सौ छियासी कॉलेज हैं, ठीक है, और उन सभी कॉलेजों में आपके सेवेंटी फाइव सीट हैं, ठीक है, पर कॉलेज सेवेंटी फाइव सीट हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा सीट है उसमें दोस्त। अगर गवर्नमेंट की तुलना किया जाए, गवर्नमेंट में आपका क्या है फिफ्टी सीट है, अगर वो एडेड है फिर भी वहाँ पे फिफ्टी ही सीट है। अगर दोस्त हम लास्ट टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करें यहाँ पे रैंक की, कि आपका कौन कितने रैंक लाएंगे तो आपका एडमिशन इन कॉलेजों में हो जाएगा गवर्नमेंट और एडेड में। तो अगर दोस्त हम बात करें यहाँ पे एक से सौ, अगर आपका रैंक आ रहा है एक से सौ, ठीक है, एक से सौ के बीच में आप रैंक को ला रहे हैं तो आपका इन टॉप थ्री जो आपका तीन यूपी के पॉलिटेक्निक फार्मेसी हैं इसमें आपका एडमिशन मिल जाएगा। जैसा कि मैंने बताया गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक लखीमपुर खीरी और गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जौनपुर, ठीक है। इसमें दोस्त सेकंड वाला जो आपका मैंने बताया गवर्नमेंट गर्ल्स पॉलिटेक्निक इलाहाबाद, इसमें केवल और केवल लड़कियां ही जा सकती हैं, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है, ठीक है, तो टोटल आपको कितने हैं, 80। टोटल आपका अगर 50-50 बात करें दोस्तों, यहाँ पे 100 यहाँ पे हैं, दो कॉलेजों के मिलाकर सीट कितने हैं, 100 है। अगर आप यहाँ पे 1 से 120 तक भी रैंक लाते हैं तो आपके कैटेगरी के हिसाब से आपको इसमें कॉलेज मिल जाएगा। ठीक है, ये तो रही बात दोस्त आपका गवर्नमेंट के लिए। अगर दोस्त हम यहाँ पे एडेड की बात करें तो एडेड वालों को दोस्त यहाँ पे फिर से यहाँ पे देखें तो एडेड में कितने हैं, 50-50 सीटें हैं। ठीक है, एक तो आपका एडेड जो है वो आपका गर्ल्स के लिए हो गया, जो आपका कानपुर का है ये गर्ल्स के लिए है, फीमेल कैंडिडेट्स के लिए है। जबकि बुलंदशहर की बात करें तो इसमें आपका मेल कैंडिडेट्स के लिए है। टोटल इसमें भी आपका कितने 50 सीट हैं। ठीक है, अगर आप एक से डेढ़ सौ, एक से डेढ़ सौ या एक से एक सौ सत्तर के बीच में आपकी रैंक आती है तो आप इस गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन पा सकते हैं। जनता पॉलिटेक्निक जहांगीराबाद गाजियाबाद में आपका एडमिशन हो सकता है अगर आपका रैंक 1 से 170 के बीच में आता है तो। ठीक है, ये तो रही दोस्त इसकी। अब बात करते हैं प्राइवेट की। तो प्राइवेट में कितना रैंक यहाँ पे चाहिए? प्राइवेट की भी दोस्त कुछ कॉलेजें ऐसे हैं जो कि रैंक के हिसाब से एडमिशन होता है, वो मैं आपको बताऊंगा टॉप 10 कॉलेज प्राइवेट के नेक्स्ट वीडियो में, और उसके साथ उनका रैंक भी बताऊंगा कि आपका कितना रैंक रहेगा तो इन कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा। किसी भी दोस्त आपका कोई भी मन में क्वेरी हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जाइए और आप हमें कमेंट करके बताइए कि आप क्या जानना चाहते हैं। तो आज का वीडियो दोस्त यहीं तक। आशा करते हैं सभी चीज़ें आपको, सभी पॉइंट अच्छी तरीके से समझ में आ गया है। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा ताकि और भी लोगों के पास वीडियो का इन्फॉर्मेशन और उन्हें भी इसके बारे में पता चल सके। धन्यवाद।